Welcome to studynatic. मैं हूं पूजा मेहता और मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी स्टूडेंट्स का welcome है। बच्चों, class 11 की Accounting पढ़ रहे हैं जिसमें हम rectification of error chapter को समझ रहे हैं। यहाँ पर मैं ts grewal की बुक के Practical Problems के Solutions बता रही हूँ। आज जो क्वेश्चन करने वाले हैं वो है क्वेश्चन नंबर 35। इसके पहले के क्वेश्चंस मैं करा चुकी हूँ, आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें। कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। देखिए स्क्रीन पर पहले क्वेश्चन नंबर 35 को देख लीजिए, क्या दिया हुआ है। Rectify the following error the passing for general entry, मतलब जनरल एंट्री पास करके इन एरर्स को रेक्टिफाई करना है। सबसे पहले दिया है old furniture sold for 500 has been credited to sales account, मतलब पुराना फर्नीचर था उसे बेचा लेकिन सेल्स अकाउंट में क्रेडिट कर दिया। तो आप करेक्शन करने के लिए हम सेल्स अकाउंट को क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे और फर्नीचर को क्रेडिट कर देंगे। तो sales account debit to furniture account, ठीक है ना। जो जब भी हम कोई भी मशीनरी या कोई भी एसेट्स या कोई भी फर्नीचर खरीदते हैं तो हमेशा उसे क्या किया जाता है, डेबिट किया जाता है। लेकिन हमने गलती से क्या कर दिया, उसे सेल्स अकाउंट में क्रेडिट कर दिया। तो हमें करेक्शन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सेल्स अकाउंट को हम रिवर्स कर देते हैं ना, एंट्री डेबिट कर देंगे एंड टू फर्नीचर अकाउंट कर देंगे। अमाउंट कितना होगा बच्चों इसका, देखिए अमाउंट कितना दिया है, 500 रुपीज़। क्लियर। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, machinery purchased on credit from Raman 2000 recorded through purchase book 16,000, मतलब रमन से उधार में मशीनरी परचेज की और 2000 का रिकॉर्ड किया और बाकी परचेज बुक में डाल दी। तो अब जो रिकॉर्ड किया है उसे पहले हम डेबिट कर देंगे। तो मशीन अकाउंट डेबिट कितना आपने कर दिया, 2000 रुपये। परचेज बुक में एंट्री कितनी कर दी, टू परचेज अकाउंट 16,000। और क्रेडिट में उधार क्या था, 2000 रिकॉर्ड कर लिया, अभी भी बचा है, कितना बचा हुआ है, 14,000 लेना बचा है ना, किससे, रमन से, Raman account debit. Clear. Next क्या दिया हुआ है, cash received from Rajat 5000 was posted to debit of Bhagat. 5000 किससे मिले, रजत से। तो क्या एंट्री होनी चाहिए थी, cash account debit to Rajat, लेकिन पोस्ट कहाँ कर दिए, भगत के अकाउंट में, वो भी 6000, तो दो बार हो गया। तो अब इसका करेक्शन हम कैसे करेंगे, सस्पेंस अकाउंट डेबिट, क्योंकि आपने दोनों जगह अलग व्यक्ति के नाम में एंट्री कर दी, ठीक है, और गलत पोस्टिंग कर दी, तो पहले तो जो गलती की है उसे सुधार देंगे। कितना अमाउंट है भगत का, 6000, होना कितना चाहिए था रजत के अकाउंट में, पाँच हज़ार। इस तरह से सस्पेंस अकाउंट कितने का शो हो रहा होगा? ग्यारह हज़ार का, क्योंकि गलत गलत अमाउंट लिख दिए, गलत व्यक्ति के अकाउंट में लिख दिए। तो जब सस्पेंस अकाउंट खोलना पड़ा होगा ना, ट्रायल बैलेंस में मिल ही नहीं रहा होगा वो, तो ग्यारह हज़ार की यहाँ पर सस्पेंस अकाउंट से एंट्री कर दी। नेक्स्ट है depreciation provided on machinery three thousand was posted to machinery account three hundred. Depreciation दिया मशीनरी पर तीन हज़ार का, लेकिन एंट्री क्या कर दी, मशीनरी अकाउंट में कर दी तीन सौ से। तो भैया जो डिफरेंस है वो आ रहा होगा, तो फिर हमने क्या किया होगा, सस्पेंस अकाउंट खोला होगा। तो suspense account debit to machine account कितना, दो हज़ार सात सौ, क्योंकि तीन हज़ार की जगह हम तीन सौ तो लिख ही चुके हैं ना, तो तीन सौ को हम माइनस कर देंगे और जो बचा हुआ अमाउंट है उससे क्या करेंगे, मशीनरी को क्रेडिट कर देंगे। इसको आप नोट कर सकते हैं। इसके बाद हम हमारा न-, अगला क्वेश्चन देखेंगे। Question number 36, rectify the following error by passing general entries. A sum of 470 received from Ganga was posted to her debit as 740। मतलब 470 रुपये रिसीव्ड हुए गंगा से, लेकिन उसकी पोस्टिंग कर दी उसके अकाउंट में डेबिट कितने से, 740 से। तो यहाँ पे क्या हुआ, आपने जनरल एंट्री भी कर दी लेकिन पोस्टिंग आपने गलत कर दी, वो भी गलत अमाउंट। तो क्या हुआ, डबल डबल अमाउंट शो होने लगा ट्रायल बैलेंस में, जिसके कारण ट्रायल बैलेंस मैच नहीं हुआ। तो अब हम क्या करेंगे, suspense account debit to Ganga कितना, 470 प्लस 740, क्या अमाउंट आएगा, 1210। क्लियर। नेक्स्ट क्या है, A debit balance of 550 in the personal account of Mr. John was undercast. Mr. John के अकाउंट में 550 रुपए कम लिखे गए, जिससे क्या हुआ, जब हमने ट्रायल बैलेंस बनाया उसमें डिफरेंस आने लगा, तो हम 550 रुपए और लिख देंगे। John account debit to suspense account. मैंने बताया था ना, यदि अंडरकास्ट होता है तो जैसा जो एंट्री होती है उसे वैसे ही लिखते हैं, बस जो अमाउंट है ना उसको वहां पर और ऐड कर दिया जाता है। तो क्या अमाउंट है, 550। क्लियर। नेक्स्ट क्या है, bill receivable from Brown for 3000 posted to credit of bill payable account and credited to Brown account. मतलब बिल पेबल अकाउंट में आपने डाल दिया, होना क्या चाहिए था, बिल रिसीवेबल होना चाहिए था, और किससे, ब्राउन से, लेकिन आपने तो भैया दोनों जगह एंट्री कर दी, बिल्स पेबल में भी कर दी और बिल रिसीवेबल में कर दी। तो अब हम क्या करेंगे, बिल जो सही है पहले उसे करेंगे बिल रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, फिर जो गलत था उसे करेक्ट करेंगे बिल पेबल account debit and to suspense account, ठीक है। और दोनों अमाउंट्स को लिख देंगे 3000 और 3000, क्योंकि दो बार आपने गलती कर दी ना, 3000 3000, टोटल 6000। क्लियर हो रही है ना चीज़? ये तो अभी अब हम क्वेश्चन नंबर 36 तक पहुंच गए हैं। कुछ चीज़ें हैं जो आपको डिस्टर्ब कर रही होगी, कंफ्यूज कर रही होंगी, लेकिन कुछ चीज़ों में आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। तो जो चीज़ें आपको डाउटफुल हैं वो आप उससे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्या है, goods return by Mridul 225 have been entered in the return outward book. अब रिटर्न आउटवर्ड क्या होता है? परचेज रिटर्न को हम रिटर्न आउटवर्ड करते हैं, लेकिन रिटर्न बाय मृदुल था, मतलब हमने सामान बेचा था, उसने हमें वापस कर दिया, तो ये था क्या? सेल्स रिटर्न था। तो अब हमने क्या किया, सेल्स रिटर्न की जगह हमने क्या लिख दिया, परचेज रिटर्न। तो हम वही करेंगे, अपनी गलती सुधार देंगे। Sales return account debit, purchase return account debit and to suspense account, ठीक है। अमाउंट कितना लिखेंगे, 225, 225, यही दिया हुआ है ना अमाउंट, 450। क्लियर? इसे नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। While trying to close his books for the year ended 31st March 2014, Mahesh found that the trial balance did not agree. ठीक है, he traced the following error. उसे जब वो ट्रायल बैलेंस बना रहा था तब उसने ये गलतियां पकड़ ली। अब क्या था पहले, in the sales book for a month on January total page number 2 was carried forward to page number 3, 1000 instead of 1200। देखो जब वो पेज नंबर 2 से पेज नंबर 3 की तरफ जा रहा था तो उसने क्या किया, 1200 जगह लिखने की जगह 1000 की एंट्री कर दी, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ उसने क्या किया, total of page number 6 was carried forward to page number 7 as 5600 instead of 5000। यहाँ पर 5000 लिखने की जगह उसने 5600 लिख दिया। मतलब यहाँ पर क्या किया उसने, 200 रुपये कम लिखे और यहाँ पर उसने क्या किया, 600 रुपये ज़्यादा लिखे। यहाँ पर यदि आपने प्रीवियस क्वेश्चंस किए हैं तो उसमें जो अभी यही क्वेश्चन नंबर 22 है वहाँ पर भी इस तरह की एंट्री दी हुई है, लेकिन हमें कंफ्यूज करने के लिए इन्होंने पीछे ब्रैकेट में हिंट में कुछ अलग एंट्री दी है, डेबिट एंड क्रेडिट। तो हमें कंफ्यूज नहीं होना है, हमें वही करना है जो हमने पहले किया। देखो यदि हम अमाउंट कोई कम लिख देते हैं और लिखना हमें ज़्यादा होता है, ठीक है ना, जैसे हमें 1200 लिखना था और 1000 रुपये हमने कम लिख दिया, तो हम क्या करेंगे, सेल्स अकाउंट क्या होता है, क्रेडिट होता है, ये तो हमें पता है। तो जो हमने अमाउंट कम लिखा था, ठीक है, उससे फिर से हम बढ़ाने के लिए क्या कर देंगे, सेल्स अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। तो यहाँ पर क्या एंट्री बनेगी, suspense account Debit to sales account कितना? दो सौ रुपये ठीक है ना, दो सौ रुपये कम लिखे थे। अब इसी में एक और एंट्री बनेगी। क्या बनेगी एक और एंट्री? कि जो पाँच हज़ार लिखना था उसकी जगह आपने क्या लिख दिए? पाँच हज़ार छः सौ लिख दिए। तो यहाँ पर आपने छः सौ रुपये ज़्यादा लिख दिए। तो अब क्या एंट्री बनेगी? कम करने के लिए हम उसे सेल्स को ऊपर ले जाएंगे। Sales account debit to suspense account छः सौ। ठीक है, ये फर्स्ट वाले की एंट्री हो गई। अब यदि हमें इन दोनों को कंबाइन करना है तो हम क्या एंट्री बनाएंगे? Sales account debit to suspense account और अमाउंट क्या लिखेंगे? जो ये 600 है इसमें से हम 200 को माइनस कर देंगे और जो बचा हुआ अमाउंट है उसे यहाँ पर लिख देंगे। ये कंबाइंड एंट्री होगी। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। Goods return to Ram 1000 were recorded in sales book. देखिए यहाँ पर क्या लिखा है? टू राम लिखा है, तो हमने 1000 के गुड्स उसको रिटर्न करे, लेकिन एंट्री किस में कर दी? सेल्स बुक में कर दी। होनी किस में चाहिए थी? परचेज रिटर्न में होनी चाहिए थी। तो अब हम करेक्शन करने के लिए क्या करेंगे? Sales account debit to purchase return account. ठीक है, क्या अमाउंट लिखेंगे? एक हज़ार रुपये। क्लियर। नेक्स्ट क्या है? Bill receivable for sixteen hundred from Noor was dishonour and posted to debit allowance account. देखो बिल रिसीवेबल हुआ सोलह सौ का नूर से, जो डिसऑनर हो गया, लेकिन उसको हमने कहाँ डेबिट कर दिया? अलाउंस अकाउंट में कर दिया। गलत किया ना, तो अब हम उसे सही करने के लिए क्या कर देंगे? नूर को तो हम डेबिट कर देंगे, नूर अकाउंट डेबिट, एंड जो गलती करी है डेबिट क्या है उसे क्रेडिट कर देंगे अलाउंस अकाउंट में। क्या अमाउंट है? सोलह सौ। क्लियर। इस तरह ये क्वेश्चन आप नोट कर लीजिए। इस तरह से आज हमने यहाँ पर तीन क्वेश्चन करे, अगले क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you, bye.